नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel auto bike junction में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे यात्री पैसेंजर E Rickshaw के बारे में, जानेंगे कि क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज रेंज और बैटरी कैपेसिटी के बारे में, साथ ही कितना कम से कम डाउन पेमेंट लगेगा। अभी हाल ही में यात्री की यह नई E Rickshaw लॉन्च हुई है। यात्री कंपनी ने अभी हाल ही में Yatri super DLX E rickshaw को लॉन्च किया है। इस E Rickshaw में आपको कई कलर ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें white, blue, black, red, yellow यह दो मॉडल में आती है, यात्री डीलक्स, यात्री सुपर। सबसे पहले अगर फ्रंट से देखें, नीचे की साइड में चौड़ी window screen glass with motor wiper मिल जाता है। मजबूत चेचिस के साथ आयरन बेस एंगल का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर आपको राउंड शेप में हाइड्रोजन बल्ब के साथ लाइट्स और नंबर प्लेट ग्रीन कलर में दिया गया है। 48 एम एम हाइड्रोलिक सस्पेंशन के साथ स्टील एंड स्टील का इसमें मेडगार्ड मिलता है। ड्रम ब्रेक के साथ एलाई व्हील और तीन पचहत्तर बारह इंच के टायर फ्रंट में दिए गए हैं। सामने बटरफ्लाई पर आपको दोनों तरफ इसके इंडिकेटर लगे मिलते हैं। 740 केजी की ग्रास व्हीकल वेट देखने को मिल जाता है। साथ ही अगर इसके ग्राउंड क्लियरेंस को देखें तो काफी अच्छा खासा 180 एम एम का मिलता है, जो गड्ढे युक्त या ब्रेकर जैसी सड़कों पर इजीली चल सकती है। वहीं अगर देखा जाए तो 2170 एम एम का व्हील बेस मिलता है। बात अगर इसके बैटरी की करें, 130 एच का दिया गया है। 1000 वाट का मोटर जो 48 वोल्ट डीसी का इनपुट देता है। 50 एम पी एस 24 ट्यूब्स का कंट्रोलर लगा मिलता है। S M P S manually charger 48 volt 16 A H Microtek power charger दिया गया है। बहुत ही कम बिजली लगती है इसे चार्ज करने में। यह E Rickshaw 5 से 6 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है और एक फुल चार्ज में यह 120 किलोमीटर तक की सफर कर सकती है। इसके रियर सस्पेंशन को देखें तो यहाँ पर लीफ स्प्रिंग हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिलता है। ऊपर रूफ की बात करें तो आयरन विथ कैरियर रूफ दिया गया है। आप अपने पैसेंजर के सामान वगैरह रूफ के ऊपर लगे कैरियर पर भी इजीली रख सकते हैं। साइड प्रोफाइल से गाड़ी की लुक कुछ इस तरह से लगती है। स्टिकर वगैरह काफी अच्छे तरीके से लगे मिल जाते हैं। तीन पहिए लाई व्हील कवर के साथ लगे मिलते हैं इस रिक्शा में और एक पहिया स्पेयर व्हील के रूप में दिया जाता है कंपनी के तरफ से। दोस्तों अगर इसके ओवरऑल डायमेंशन की बात करें तो यहाँ पर 2730 एम एम की लंबाई, 980 एम एम की चौड़ाई, 1725 एम एम की ऊंचाई देखने को मिलती है। Four plus one seating capacity मिल जाती है। ड्राइवर केबिन की बात करें तो स्मूथ सॉफ्ट बैकरेस्ट और हैंड रेस्ट के साथ ड्राइवर सीट मिलती है, जिस पर इजीली दो लोग आराम से बैठ सकते हैं। अच्छा खासा लेग स्पेस देखने को मिलता है। हैंडल बार ऑप्शन के साथ इसमें डिजिटल स्पीडोमीटर दिया गया है।
हैंडल बार पर ही आपको इस गाड़ी से संबंधित आवश्यक सूची लगे मिल जाते हैं। देखा जाए अगर इसके पैसेंजर केबिन को, तो यहाँ पर दोनों सीटों के बीच में काफी अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है। बैक रेस्ट के साथ हैंड रेस्ट और बढ़िया सीट मिल जाती है पैसेंजर केबिन में। अगर पीछे की साइड प्रोफाइल को देखें तो यहाँ पर विथ कैप बड़ा स्टिकर के साथ स्पेयर व्हील मिल जाता है। मजबूत हैवी बिल्ड क्वालिटी की एंगल स्ट्रक्चर का प्रयोग किया गया है। साथ ही नीचे की तरफ तीन तीन टेल इंडिकेटर दोनों तरफ लगे मिलते हैं। ग्रीन कलर में नंबर प्लेट लगाने की जगह और नीचे की साइड में हैवी बम्पर मिल जाते हैं। साथ ही दोस्तों मनोरंजन के लिए दो स्पीकर के साथ music system, mobile charger socket भी मिल जाता है। गाड़ी के चारों तरफ पैसेंजर को बारिश वगैरह के पानी से बचने के लिए फाइबर पर्दे दिए गए हैं। आप इसे इजीली कम से कम डाउन पेमेंट जमा करके, यानी कि 30 से चालीस हजार रुपए जमा करके भी इस गाड़ी को घर ले जा सकते हैं और अच्छी कमाई कर सकते हैं। अगर इसके ऑन रोड प्राइस को देखें, E Rickshaw आपको एक लाख पचहत्तर हजार रुपए के आसपास देखने को मिल जाती है। अलग-अलग राज्यों और उनके शहरों में प्राइसिंग अलग-अलग हो सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के रिव्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।